नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। यूपी vidhansabha chunav 2022 में अब महज कुछ ही महीने बाकी हैं, जिसको लेकर पार्टियां रैली जनसभा के जरिए वोटरों को रिझाने में अब जुट गई है। सत्ता में काबिज Bhartiya janta party भी मिशन 2022 फतेह करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। इसको लेकर पार्टी ने दिग्गजों को भी जमीनी हथियारों पर सौंप दिया है और अपने दिग्गज नेताओं को मैदान में उतार दिया है। कहीं कोई वोट बैंक को रिझा रहा है तो कहीं अपने किए हर वादे को पूरा करने में जुट गया है। लेकिन इन सभी के बीच सबसे बड़ा सवाल यह है कि इन दिग्गज नेताओं का आखिर प्लान क्या है, कैसे देंगे विपक्षियों को इस बार बड़ा झटका, इस रिपोर्ट में देखिए।
यूपी चुनाव के लिए BJP का फोकस संगठन की मजबूती के साथ चुनाव प्रबंधन को धार देने का है। संगठन की जिम्मेदारी पूर्व केंद्रीय मंत्री RadhaMohansingh के हाथ में है। वहीं काशी में सुनील ओझा, वेस्ट यूपी में संजय भाटिया, ब्रज में संजय चौरसिया, अवध में वाइस तर्क कुमार, कानपुर में सुधीर गुप्ता, गोरखपुर में अरविंद मेनन और सुनील ओझा को काशी क्षेत्र में मामलों का प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा BJP चुनावी प्रबंधन पर भी बारीकी से काम कर रही है। वोटरों को साधने के लिए चुनावी प्रबंधन प्रभारी भी नियुक्त किए गए हैं। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को यूपी चुनाव प्रबंधन के प्रभारी की कमान सौंपी गई है। इसके अलावा अवध में सरोज पांडे, कानपुर में शोभा करंदलाजे, गोरखपुर में अनुराग ठाकुर, पश्चिमी यूपी में कैप्टन अभिमन्यु, काशी क्षेत्र में अन्नपूर्णा और ब्रज में अर्जुन राम मेघवाल और विवेक ठाकुर को सह प्रभारी की जिम्मेदारी दे दी गई है। पांडे अवध में, शोभा करंदलाजे कानपुर में, अनुराग ठाकुर गोरखपुर में और अन्नपूर्णा देवी को काशी क्षेत्र में चुनाव प्रबंधन का सह प्रभारी बनाया गया है। बता दें, BJP ने बूथ स्तर पर संगठन को मजबूत करने के लिए वरिष्ठ नेताओं को मैदान में उतारने और क्षेत्र के हिसाब से विजय संकल्प यात्रा निकालने का फैसला लिया, जिसके तहत बूथ स्तर पर कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा गोरखपुर और कानपुर में बूथ अध्यक्षों के सम्मेलन को संबोधित कर चुके हैं। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह अवध और काशी क्षेत्र के बूथ अध्यक्षों के सम्मेलन में शामिल हुए। आपको बता दें, बीते vidhansabha chunav में Bhartiya janta party ने 312 सीटें जीतकर प्रचंड बहुमत हासिल की थी। राज्य की कुल 403 विधानसभा सीटों में से Samajwadi party 47 सीटें, BSP को 19 और Congress को सिर्फ 7 सीटें मिली थी। लेकिन इस बार 2022 के चुनाव में क्या होगा, ये देखना दिलचस्प है।
जी हाँ, तो देखा आपने, BJP ने अपने दिग्गज तो मैदान में उतार दिए हैं। आपको बता दें, CM Yogi इन चार सालों में जितनी भी घोषणा करी है, जितने भी वादे लोगों से किए हैं, उन पर BJP खरी उतरी है। इस बार भी चुनाव के पहले CM Yogi के यूपी के दौरे शुरू हो गए हैं। CM Yogi के साथ ही बाकी BJP के दिग्गज नेता यूपी को एक एक कर अपने कामों के बारे में बताकर नई सौगात देकर अपना भरोसा बनाए रखने का काम कर रहे हैं। अब देखना ये होगा कि ये भरोसा क्या BJP को 2022 का चुनाव एक बार फिर जिता पाएगा। इस खबर में मेरे साथ इतना ही। बने रहिए capital TV Uttar Pradesh के साथ। जय हिंद।